अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए। चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज की जो खबर मैं आपको सुनाने वाला हूँ साथियों, थोड़ी डराने वाली खबर है, क्योंकि इस ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आप, आपको आगे मैं आपके बता दूंगा। पर सबसे पहली खबर की ओर चलते जो कि आ रहा है Metrash 2 एप्लीकेशन को लेकर। तो साथियों, Metrash 2 एप्लीकेशन में कुछ दिन पहले ही अभी एक अपडेट आया था, जो अपडेट में ये था कि जो भी डोमेस्टिक वर्कर यदि अपने स्पॉन्सरशिप को चेंज करना चाहता है तो वो Metrash 2 एप्लीकेशन की मदद से अपने Metrash 2 में अपने स्पॉन्सरशिप को चेंज कर सकता है। क्योंकि Metrash 2 पे दोस्तों अलग अलग सुविधाएं दी जा रही है, अलग अलग आपको हमेशा अपडेट्स मिलती रहती है। तो Metrash 2 में कुछ दिन पहले ये अपडेट आई थी। पर दोस्तों Metrash 2 एप्लीकेशन में एक और बहुत ही बढ़िया अपडेट आई है जिसको जान को आपको काफ़ी खुशी होगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों को इसके लेकर काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होती थी। तो साथियों, Metrash 2 एप्लीकेशन पे बहुत ही जल्द एक अपडेट आने वाला है जिसमें आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट को अपनी आप निकाल पाओगे ईमेल के जरिए, पीडीएफ फाइल के जरिए। तो बस आपको Metrash 2 एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा, उसे अपडेट करना होगा और यदि कैरेक्टर सर्टिफिकेट निकालना होगा तो उसी से निकाल के दोस्तों अपने ईमेल आईडी में लेकर उसे पीडीएफ फाइल में निकलवा के दोस्तों कहीं पे भी प्रिंट करवा के आप निकाल पाओगे। पहले Metrash पहले दोस्तों क्या था कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट निकालने के लिए हम लोगों को नज़दीकी पुलिस स्टेशन या सीआईडी ऑफिस में हमको जाना पड़ता था, उसके बाद ही हम लोग अपने कैरेक्टर सर्टिफिकेट को निकाल पाते थे। पर इस तरह का दिक्कत आपको नहीं होगा। Metrash 2 से मदद से आप अपने कैरेक्टर सर्टिफिकेट को निकाल पाएंगे किसी भी पुलिस स्टेशन या फिर आपको सीआईडी ऑफिस जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होगी। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो कस्टम डिपार्टमेंट की तरफ से आ रही है। साथियों, कस्टम डिपार्टमेंट की तरफ से बहुत ही बड़ी कारनामा दोस्तों किया गया। बताना चाहूँगा दोस्तों, कस्टम डिपार्टमेंट की तरफ से लगभग 41 किलो से भी ज़्यादा तंबाकू को वहाँ पे जब्त किया गया। तो साथियों, वहाँ पे वहाँ पे किसी एशियन शख्स के द्वारा छुपा कर लाया जा रहा था। फिलहाल उसकी ती, तीखी नज़र से दोस्तों वो बच नहीं पाया कस्टम डिपार्टमेंट की तरफ से और उसे गिरफ्तार कर लिया गया। मैं आपको बता दूं साथियों, यदि आप कतर अभी आने वाले हो या आप कोई भी आ रहे हो तो कोई भी ऐसा सामान आप बिल्कुल लेकर कतर एयरवेज एयरपोर्ट मत पहुंचिएगा जो कतर में इलीगल हो, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी नए नए आते हैं और तंबाकू वगैरह, खैनी वगैरह या जो भी चीज़ नशीली पदार्थ आप इस्तेमाल करते हो वो बैग में आप भर लेते होगे, क्योंकि आप सोचते होगे कि कतर में मिलेगा या नहीं मिलेगा। पर मैं आपको बता दूं कि कोई भी चीज़ ज़्यादा मात्रा में आप नहीं लीजिएगा, नहीं तो यदि वहाँ पे आप पकड़े जाते हो तो आपको फिर बहुत ही बड़ी मुसीबतों का आपका सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि ये इलीगल वहाँ पे समझा जाता है। तो ऐसी कोई भी चीज़ का वहाँ पे लेके आप बिल्कुल भी ना आए जो वहाँ इलीगल हो, चाहे वो वो टैबलेट हो, कैप्सूल हो, नशीली पदार्थ हो, कोई भी ऐसी चीज़ लेके कतर में ना पहुँचे जिसको लेकर आगे चल के आपको दिक्कत वहाँ पे होना पड़े और आपको शर्मिंदा वहाँ पे होना पड़े। अगली खबर के साथ ही चलते हैं, जो कि मैंने आपको बताया कि ये खबर सुन के थोड़े आप डर भी सकते हो। तो MopH की तरफ से दोस्तों बताना चाहूँगा आपको कि मिनिस्ट्री ऑफ पब्लिक हेल्थ की तरफ से मैं आपको हमेशा अपडेट बताता हूं कि पहले लगभग 3-4 दिन पहले हमेशा वहां पे 100 के आसपास ही केस आ रहे थे, यानी 100 से नीचे हो रहा था, 100 केस आ रहा था, उससे ज़्यादा केस नहीं आ रहा था।
पर तीन चार दिनों से मैं लगातार देख रहा हूँ कि 100 से ऊपर केस आ रहा है। दोस्तों डेढ़ सौ केस, कल के दिन के बारे में बात करूँ तो लगभग एक सौ तिरपन केसेस को वहाँ पे रजिस्टर किया गया। तो साथियों, यदि इसी तरह केस बढ़ता रहा तो आने वाले टाइम में हो सकता है मास्क को लेकर फिर से पाबंदियाँ कुछ लगाई जा सकती है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कतर गवर्नमेंट जो सो बिल्कुल रिस्क नहीं लेगी, क्योंकि आपको पता है कि फीफा वर्ल्ड कप होने वाला है और यदि फीफा वर्ल्ड कप इस बार नॉर्मल तरीके से नहीं हुआ तो कतर को बहुत ही ज़्यादा नुकसान होगा। तो इसके लेकर हो सकता है फिर से पाबंदियाँ लगाई जा सकती यदि केस बढ़ता है तो। पर जब मैं कोशिश, मैं दुआ करता हूँ कि ऐसा बिल्कुल भी ना हो, क्योंकि केस बढ़ने से लोगों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होने लगती है। तो दोस्तों ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथ ही नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।